नमस्कार, चलिए आपकी पाम का एनालिसिस करते हैं, क्या कुछ आपकी पाम बताती है। और आपके पाम का एनालिसिस करने से पहले एक बार मैं आपकी कुंडली देख लेती हूँ, कुंडली आपकी क्या बोलती है। देखिए, आपका जो बर्थ डिटेल है ना, 19 दिसंबर 1994 है, है ना, और ये 19 दिसंबर हो गया, 9 प्लस 1 को 1 करेंगे यानी कि आपका जन्मांक 1 हो गया, और आप तीनों को ऐड करेंगे तो आपका भाग्यांक 9 हो गया। देखिए, एक नंबर जिसके कि स्वामी ग्रह होते हैं मंगल, यहाँ पे आप मंगल के द्वारा रूल किए जा रहे हो, तो ऐसे व्यक्ति बहुत साहसी होते हैं, पराक्रमी होते हैं, कोई भी चीज करने में जल्दी डरते नहीं हैं, ठीक है, ये बहुत प्लस पॉइंट होता है। थोड़ा जल्दबाजी होता है, पेशेंस लेवल की कमी होती है, ये सारे गुण होते हैं। दूसरी चीज, आपके जो लकी अंक है 9 नंबर है, तो 9 नंबर ये भी मंगल को रिप्रेजेंट करता है। ओवरऑल आपका मंगल बहुत स्ट्रांग है आपके बर्थ डिटेल में, है ना। तो बर्थ डिटेल में जब भी मंगल स्ट्रांग हो जाते हैं तो मंगल से रिलेटेड भूमि वाहन की कोई कमी होती नहीं है, और मंगल से रिलेटेड कामों में भी सफलता मिलती है। तो मंगल से रिलेटेड काम जैसे डिफेंस का जॉब हो गया, पुलिस लाइन हो गई, खेल हो गया, इन सभी चीज़ों में अच्छी सफलता मिलती है, ठीक है। शुक्ल पक्ष का प्रतिपदा आर्द्रा तिथि है जन्म आपका। चलिए आपको नीचे देखते हैं। देखिए, तुला लगन की कुंडली है आपकी और राशि आपकी बन रही है मिथुन राशि। सबसे पहली बात, जो केंद्र में ही मालव्य योग का निर्माण हो रहा है आपका। 7 नंबर में शुक्र बैठा हुआ है, तो ये हो गया आपका मालव्य योग। मालव्य योग में जन्मे व्यक्ति बहुत ही अट्रैक्टिव होते हैं, सारे सुख सुविधाएं मिलती हैं, भोग विलास की चीजें सारे मिलते हैं, तो ये बहुत लकी चीज होता है मालव्य योग बनना। थर्ड हाउस में बुद्धादित्य योग बन रहा है, ये भी प्लस पॉइंट है आपका। उसके बाद आपका मंगल कहाँ है, यहाँ पे है। देखिए 7 नंबर है ना, तो 7 नंबर के स्वामी शुक्र, शुक्र लगन में बैठ के मालव्य योग 19 डिग्री पे है, मस्त, मतलब अच्छा डिग्री है, तो शुक्र आपके कुंडली में बहुत बली है। सेकंड नंबर पे 8 है, 8 नंबर इसके स्वामी मंगल हो गए। मंगल देखिए धन भाव के स्वामी आपके लाभ भाव में बैठे हैं, तो यहाँ भी फल अच्छा देगा। अब यहाँ पे क्या फल अच्छा देगा, सबसे पहली बात तो यहाँ पे ये फल देगा कि भूमि से संबंधित कोई दिक्कत नहीं होगी, भूमि वाहन से दिक्कत नहीं होती है और पराक्रम साहस वाले काम में सफलता मिलती है। 9 नंबर है, 9 नंबर के स्वामी पराक्रम भाव के स्वामी गुरु आपके बैठे हुए हैं धन भाव में, वाणी के भाव में, बहुत सौम्य विचार होता है, वाणी होता है, कुटुंब का अच्छा सहयोग मिलता है, धन की कमी नहीं होती है। लेकिन 8 नंबर है तो 8 नंबर भी अपना इम्पैक्ट देगा, स्ट्रेट फॉरवर्ड होते हैं आप लोग। 10 नंबर है, इसके स्वामी शनि बन रहे हैं, मकर राशि के स्वामी। देखिए एक तरह से केंद्र भाव के स्वामी त्रिकोण में बैठे हैं, शनि आपके कुंडली में बहुत अच्छे फल देने वाले हैं। शनि यहाँ पे बैठ के आपको रिसर्च करवाएंगे, शनि बैठ के यहाँ ऑकल्ट साइंस में इंटरेस्ट देंगे, शनि यहाँ पे बैठ के आपको पॉलिटिक्स में अच्छी सफलता देते हैं, शनि यहाँ पे बैठ के आपको आर्किटेक्चर बहुत अच्छे बना सकते हैं। तो यहाँ पे शनि आपके ओवरऑल आपके कुंडली में एक तो योग कारक ग्रह है, क्योंकि आपके तुला राशि के स्वामी शुक्र होते हैं, उनके मित्र शनि होते हैं, बेहतरीन फल देने वाले हैं। और स्वयं के राशि में बैठे हुए मतलब शनि आपके कुंडली में बहुत अच्छे, शुक्र शनि बहुत अच्छा फल देने वाले हैं। बारह नंबर है, बारह नंबर के स्वामी यानी कि सिक्स हाउस के स्वामी आपके धन भाव में बैठे हुए हैं। कोर्ट कचहरी वगैरह से थोड़ा बच के रहिए, ज्यादा अच्छा रहेगा, है ना। रोग रिपुरिन से थोड़ा बच के रहिए। एक नंबर है, एक नंबर है मंगल, मंगल आपके लाभ भाव में बैठ के अच्छा फल देंगे। दो नंबर है, आठ, एट नंबर के स्वामी का लगन के साथ ताल्लुकात बन गया। कोई बात नहीं, थोड़ी बहुत रेमेडीज मैं बता दूंगी। देखिए चंद्र यहाँ पे अकेला बैठा हुआ है, केम द्रुम योग बना रहा है, लेकिन इसको पूर्णतः केमद्रुम योग नहीं बोल सकते हैं क्योंकि सूर्य बुध की दृष्टि भी इस पे पड़ी हुई है। पूर्णिमा का जन्म है आपका, है ना, सामने है ना, पूर्णिमा का जन्म है आपका, बहुत अच्छा है आपका ये चीज। एक बार नवांश कुंडली में देख लेती हूँ। देखिए नवांश कुंडली में सेम आपका सूर्य उच्च का हो गया है आपके नवांश कुंडली में, बहुत अच्छी बात है। शुक्र उच्च का हो गया है नवांश कुंडली में। देखिए शनि चंद्र विष योग बना दिया। शनि हालांकि यहीं पे है लेकिन चंद्र मिलके, चंद्र पीड़ित है आपके इस कुंडली में भी और इस कुंडली से भी दिख रहा है चंद्र पीड़ित है। गुरु हालांकि यहाँ पे मोक्ष के कारक हो जाते हैं। तो आपको चंद्र से रिलेटेड आपको कुछ रेमेडीज, नॉर्मल रेमेडीज है, मैं बता दूंगी, ठीक हो जाएगा। बाकी आप अगर कोई रत्न पहनना चाहते हैं, नीलम आपके लिए सबसे अच्छा रत्न होगा। नीलम जो है ना आपके लिए बेस्ट रत्न होगा। और आप अपना बर्थ डिटेल में भी आप देख सकते हैं। शूद्र वर्ण है आपका, मानव मनुष्य गण है आपका, चांदी पाया में जन्म लिए हैं आप, तो पाया तो अच्छा है आपका। एक बार विश्वंतरी दशा में देख लेती हूँ कौन सी महादशा चल रही है आपकी। आपकी अभी देखिए, आपकी अभी गुरु की महादशा चल रही है जो कि 20 तारीख तक चलेगी। उसके बाद शनि की महादशा शुरू हो जाएगी और शनि की महादशा आपके लिए अच्छी है, कोई दिक्कत नहीं है। हालांकि इस महादशा में जैसे आप कर्म किए हो वैसे फल आपको मिलेगा, लेकिन शनि आपके कुंडली में योग कारक है, बहुत अच्छे जगह पे प्लेसमेंट है, तो मुझे जो लग रहा है कि ज़्यादा ये परेशान शनि आपको नहीं करेगा। अभी 19 वर्ष की शनि की महादशा आने वाली है 20 तारीख से, जो कि शुरू हो जाएगी। चलिए अब आपके पाम पे आते हैं। ये तो हो गई कुंडली। देखिए आपकी पाम जो है ना, इसको हम लोग कह सकते हैं ये रेक्टेंगुलर पाम है, बिल्कुल रेक्टेंगुलर पाम है। आप देखेंगे इस प्रकार से तो रेक्टेंगुलर पाम, तो मेंटली वर्क करने वाले जातक होते हैं। ऐसे जातक फिजिकल वर्क होता ही नहीं आप लोगों से, मेंटली वर्क बहुत अच्छे से करने वाले होते हैं। और दूसरी चीज क्या है, फिंगर के बीच में गैप है, इसकी रेमेडीज मैं आपको बता दूंगी। उस रेमेडीज को आप करेंगे ना तो इसका बैड इफेक्ट, निगेटिव इफेक्ट खत्म हो जाएगा। वैसे ऐसे जातक बहुत स्वतंत्र रहना पसंद करते हैं, खर्चीले भी होते हैं। दूसरी चीज आपकी जो फिंगर देखेंगे ना, ये आपकी गुरु की फिंगर और सूर्य की फिंगर की लेंथ बराबर है। जब भी गुरु और सूर्य की फिंगर की लेंथ बराबर हो जाते हैं ना, तो ऐसे जातक बहुत बुद्धिमान होते हैं, विवेकवान होते हैं, कोई भी चीज़ में बैलेंस बना के चलते हैं, ये अच्छी बात है। उसके बाद यहाँ पे ये चीज़ गलत है आपका, ये रिश्तेदार खास करके शादी में प्रॉब्लम, रिश्तेदारों के साथ बनना नहीं, इन सभी चीज़ों को इंडिकेट करता है। चाइल्ड बर्थ में भी लेट होता है ऐसे जातक को बेबी वगैरह होने में। शनि की फिंगर इंडिविजुअल देखें तो बहुत अच्छी है आपकी शनि की फिंगर, ऑकल्ट साइंस में बहुत अच्छे होते हैं, बहुत अच्छे थिंकिंग, सोचने वाले, रिसर्च करने वाले, इन सभी गुणों की प्रधानता होती है। न्यायप्रिय होते हैं बहुत ही ज़्यादा। डिसिप्लिन में लाइफ चले तो ज़्यादा अच्छा है। सूर्य की फिंगर भी आपकी अच्छी है तो मान सम्मान स्वाभिमान के साथ रहेंगे। गवर्नमेंट जॉब होने की भी संभावनाएं हैं, क्योंकि सूर्य की फिंगर के साथ माउंट पे भी अच्छे लाइंस मुझे दिख रहे हैं, आऊंगी मैं इस पे। लेकिन बुध की फिंगर शॉर्ट है और कल्ट है, कल्ट है तो फैमिली को लेकर बहुत ही ज़्यादा डेडिकेटेड होते हैं ये लोग। अपने फैमिली से अलग रहना बिल्कुल पसंद नहीं आता है, अपने क्षेत्र में एक्सपर्ट होते हैं, लेकिन अपनी चीज़ों को एक्सप्रेस नहीं करते हैं, इंट्रोवर्ट टाइप के होते हैं आप लोग, है ना। अपनी चीज़ों को बहुत सोच समझ के एक्सप्रेस करते हैं। थंब आपका बिल्कुल पीछे झुका हुआ है, एडजस्टेबल नेचर है, कहीं भी आराम से आसानी से एडजस्ट कर लेते हैं, अपने आप को ढाल लेते हैं, ठीक है। लॉजिक पावर बड़ी है, विल पावर वीक है आपकी, है ना, तो इसको थोड़ा आपको बढ़ाना है अपने लॉजिक पावर को। लॉजिक पावर तर्क वितर्क बहुत अच्छे से कर लेते हैं, चीज़ों को समझ लेते हैं, प्लानिंग भी बहुत अच्छे कर लेते हैं, लेकिन उसको एग्जीक्यूट नहीं कर पाते हैं, उसमें आपको आपके पास में वो विल पावर नहीं आ पाता है, तो इसको ठीक करना है आपको, इसकी रेमेडीज मैं बताऊंगी। दूसरी चीज़ यहाँ पे देखिए, ये जो है ना डाउन है, उसके बाद फिर अप है, तो स्ट्रगल के बाद अप तो जाएगा, अच्छी बात है। अच्छा माउंट आपका देख लीजिए, आपका गुरु का माउंट बहुत दबा हुआ है, है ना। गुरु का माउंट दबा होने का मतलब होता है, भले कुंडली में कुछ भी हो गुरु, लेकिन यहाँ पे हाथ में दबे होने का मतलब होता है कि लाइफ में जो है ना स्टेबिलिटी की कमी होती है। ज्ञान के अनुसार व्यक्ति के पास मतलब उसका फल नहीं मिल पाता, समाज में प्रतिष्ठा की भी कमी हो जाती है इस वजह से। हालांकि इस पे लाइंस बहुत अच्छे अच्छे हैं, चिन्हें बहुत अच्छी हैं। देखिए यहाँ पे चिन्ह आप देखेंगे, स्क्वायर का साइन है, यहाँ पे आपको ट्रायंगल है, है ना। तो ये सब जो है ना समाज में मान प्रतिष्ठा दिलाता है, हर चीज दिलाता है, लेकिन बहुत डिले करके स्ट्रगल करा के दिलाता है। देखिए एक रेमेडीज मैं बताऊंगी, सारा कुछ कवर हो जाएगा। उसके बाद ये जो है ना गिर्डल ऑफ वीनस है, जो कि शुक्र को उच्च होने का जो कुंडली में यहाँ भी दिखा रहा है। मूड स्विंग का बहुत प्रॉब्लम होगा आप में, है ना। और ये लग्जरी कंफर्ट लाइफ में ऐसे लोग मिल जाता है। यहाँ पे आप देखेंगे इस प्रकार से ये जो लाइन है इस प्रकार से ये अच्छे पैसे को इंडिकेट करता है, पैसे अच्छे होते हैं ऐसे जातक के पास में, है ना। खास करके मतलब फैमिली का, पुश्तैनी, पूर्वजों का, माता पिता का अच्छा सेविंग रहता है आप लोगों के पास। अब ये सूर्य माउंट देखिए, एक लाइन इस प्रकार से सूर्य माउंट पे गुरु पे गया हुआ है। देखिए अगर इस प्रकार से जाए ना लाइन तो एडमिनिस्ट्रेशन का अपर लेवल का जॉब मिलता है। एडमिनिस्ट्रेशन का हो गया, टीचिंग लाइन हो गया, प्रोफेसर लाइन हो गया, जहाँ पे आपको पावर पोजीशन रहता है, ऐसी जॉब में सफलता मिलती ही मिलती है। लेकिन वही स्ट्रगल ज़्यादा है आपके हाथ में। मूड स्विंग का भी प्रॉब्लम है, बाकी मल्टी मिलीनियर साइन भी है आप में, मतलब पैसे की तो कमी नहीं होगी। नेम फेम दूर दूर तक रहेगा, अपना जो आपका काम होगा, कारोबार होगा, उसका नेम फेम दूर दूर तक रहेगा। आपके हाथ में पूर्व पुण्य रेखा भी है, तो स्ट्रगल तो नो डाउट बहुत ज़्यादा रहने वाला है। अभी तक आपको गुरु की महादशा में सफलता मिल जानी चाहिए, अगर नहीं मिली होगी तो आप एजेंट का जॉब हो गया, इस पे मतलब कमीशन बेस पे काम करिए, उससे आपको पैसे आ सकते हैं। दूसरा चीज़ आपको लाइन जो होना चाहिए आपका टीचिंग लाइन वगैरह जो होता है ना, उसमें आपको सफलता मिल जाएगी। या फिर मंगल से रिलेटेड एज बचा है तो मंगल से पुलिस वगैरह में या दरोगा पुलिस जो होता है उसमें आप कोशिश कीजिए, उसमें मिल जाएगी। बुध भी आपका हाथ में वीक दिख रहा है, माउंट दबा हुआ है, है ना, तो इसकी भी रेमेडीज कुछ करना पड़ेगा, मैं बता दूंगी आपको। विवाह कब होगी, आपने विवाह के बारे में पूछा है ना, जॉब और विवाह। देखिए विवाह शनि की महादशा में भी हो सकती है, क्योंकि शनि आपके फिफ्थ हाउस में है ना। देखिए शनि की महादशा में आपकी शादी होने की बहुत ज़्यादा उम्मीद है। तो ये जो टाइम पीरियड है आपका, मैं टाइम बता देती हूँ, हाथ से भी वो इंडिकेशन दिख रहा है, मैं आऊँगी हाथ पे। देखिए आपकी जो है शनि में बुध की, देखिए 2022 से 25 के बीच में प्रबल योग है, ठीक है, तो इसमें आपकी शादी हो जानी चाहिए। और हाथ में भी ये योग आपको दिख रहा है, हाथ में भी आप यहाँ पे रेखा देखेंगे तो बहुत शॉर्ट रेखा है, जो कि आपकी 94 बर्थ है, 28 के राउंड शादी का योग आपका बन रहा है, ठीक है। तो आपका पहले हाथ पे आता है, ठीक है। तो बुध की भी रेमेडीज आपको करनी पड़ेगी। व्यापार कभी भी गलती से भी मत करिएगा, बहुत गंदा वाला लॉस लगेगा। तो जॉब को ज़्यादा प्रिपेयर करिएगा, जॉब ज़्यादा आपके लिए बेनिफिशियल होगा, है ना। व्यापार मत कीजिए। बाहरी मंगल अच्छा है, अंदरूनी मंगल भी बहुत अच्छा है, तो कहीं ना कहीं वही चीज़ है, खेल, सेना, है ना, साहस पराक्रम वाला जॉब आपके लिए सूटेबल है। आपको हालांकि विदेश जाने का भी मौका मिलेगा, विदेश से भी पैसे आएंगे ही आएंगे। अच्छा, ऐसे जाता है ना विदेश में बस भी जाते हैं, क्योंकि लाइफ लाइन बिल्कुल आपकी यहाँ पे गई है, तो अपना घर प्रॉपर्टी खरीद के वहीं पे बस जाओ, ये भी कहानी है आपके साथ। आप जैसे बिहार से हो, झारखंड से हो ना, तो आप मुंबई में आपके लिए है ना, ये सब अहमदाबाद, मतलब दूर है ना, अपने देश से दूर, अपने घर से दूर जाने का प्रबल योग है, क्योंकि आपका केतु भी सपोर्ट कर रहा है, केतु पे भी स्क्वायर है, है ना। इस प्रकार से ट्रायंगल है, स्क्वायर है, फिश है, फिश का साइन क्लियर कट केतु पे बन रहा है। तो विदेशों से पैसा आना ही आना है ऐसे लोगों को, बिल्कुल आता है। नेटवर्किंग के काम में कैसे हैं इस प्रकार से। अच्छा, लाइफ में जो है ना आपका उत्तरार्ध जिसको बोलते हैं, मतलब लाइफ में, मतलब मिड एज के बाद, यानी कि 28-29 के बाद, 30 के बाद आप लगा लीजिए, उसके बाद लाइफ में स्टेबिलिटी आपकी आएगी। बाकी आपका शुक्र कुंडली में जिस प्रकार से प्रबल है, हाथ में भी प्रबल है, शुक्र माउंट पिंक है, उभरा हुआ है, साथ ही साथ यहाँ पे गिर्डल ऑफ वीनस बन रहा है। कहना ही क्या, बहुत अच्छा है शुक्र आपके हाथ में भी। तो लग्जरी कंफर्ट रहता है, आनंद रहता है, लाइफ बहुत खुश मिजाज रहते हैं आप, है ना। लेकिन स्ट्रगल भी अंदर ही अंदर होती रहती है आपके साथ में, ऐसा कि नहीं कि नहीं होती है। मैरिज आपकी अच्छी रहेगी, कोई दिक्कत नहीं रहेगी मैरिज में, है ना। लेकिन मैरिज लेट है, वही 30 के अराउंड है, मतलब 28 के अराउंड, हाँ 28 के अराउंड है आपकी मैरिज। तो इस चीज़ को आप देख लीजिए। उसके बाद हार्ट लाइन, हार्ट लाइन अच्छी नहीं है आपकी, तो लव मैरिज के चक्कर में मत पड़िएगा कभी भी, बहुत गंदा वाला आपको हर्ट होना पड़ेगा। तो लव मैरिज आपका उतना अच्छा नहीं है, ठीक है, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा।
बाकी इमोशनली सपोर्ट नहीं मिला है, मेंटली सपोर्ट भी लाइफ में नहीं मिला। और देखिए मेंटली सपोर्ट तो नहीं ही मिला है, खास करके थर्टी फोर से लेके फोर्टी सिक्स तक फिर भी लाइफ आपकी ठीक है, ठीक है ना। उससे पहले लाइफ अच्छी है ना उसके बाद, उसके बाद आपको माइंड संबंधी प्रॉब्लम हो सकती है। मेडिटेशन करना शुरू कीजिए, ज़्यादा सोचिए मत। लाइफ लाइन अच्छी है, है ना। देखिए जब ये सब रेखा डिस्टर्ब हो लाइफ, तो लाइफ एक अच्छी तरीके से आदमी जीते हैं, चलता है। और लाइफ लाइन बिल्कुल एकदम से तो बर्थ प्लेस से दूर रहिए, बर्थ प्लेस से दूर ही सफलता मिलेगी, नज़दीक सफलता नहीं मिलने वाली है आपको, ठीक है। वहीं पे आप रहेंगे। हाँ, लक लाइन आपकी बहुत अच्छी है, लेकिन यहीं तक अच्छी है ना, यंग एज तक, बाईस बाईस तक। उसके बाद यहाँ पे द्वीप का साइन है, उसके बाद फिर पैंतीस के बाद लाइफ लाइन आपकी गई है और ये लाइफ लाइन तो पैंतीस के बाद आपकी जो है लाइफ अच्छी चलेगी। उसके बाद देखिए इधर से जो लाइन आ रही है, इस लाइन का मतलब होता है कि सडन लाइफ में ग्रोथ होना, फॉरेन वगैरह से पैसे आना। लेकिन यहाँ पे ये राहु रेखा काटी है तो थर्टी फाइव के टाइम में आएगा कुछ प्रॉब्लम, वो फिजिकली सिर्फ होगा ना, मेंटली होगा ना आपको फिनेंशियली होगा, थोड़ा सा फिजिकली चोट चपाट लगना ये होगा। मैं रेमेडीज आपको बता दूंगी। कुंडली में भी आपके चंद्र शनि की दृष्टिगत संबंध बन रहा है, तो कोर्ट कचहरी से दूर रहिए, लड़ाई झगड़े से दूर रहिए, कोशिश कीजिए बातों से सॉल्व करें काम को, लड़ाई झगड़े तक ना जाएं, ये आपके लिए बेहतर रहेगा। बाकी देखिए ये जो लाइन जो है ना आपकी सारी लाइन ये टच कर गई है इसमें, तो ये सिंबल अच्छा नहीं होता है, बहुत गंदा वाला लाइफ में झटका लगता है इमोशनली और मेंटली, व्यक्ति झेल नहीं पाते हैं। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है कि लाइफ में ऐसी कुछ नहीं हो। बाकी हाथ में रेमेडीज जरूर बताऊंगी मैं, मुझे याद दिलाना है आपको। बुध की रेमेडीज आपको बतानी है, गुरु की रेमेडीज बतानी है आपको, सूर्य तो ठीक है फिर भी, और कुंडली में भी चंद्र की बतानी है, है ना। चंद्र द्वारा केमद्रुम योग बन रहा है आपका, तो इसका बताना है आपको। देखिए गुरु की पांचवी दृष्टि, एक दो तीन चार, पांचवी दृष्टि गुरु की आपके सिक्स्थ हाउस पे पड़ रही है, तो रोग रिपूर्ण आपको परेशान तो नहीं करेगा, हालांकि इससे निजात पा जाएंगे, लेकिन रहेगा, ठीक है। उसके बाद गुरु की सातवीं दृष्टि आपके ऑकल्ट भाव पे, देखिए ये सडन संपत्ति, पुश्तैनी संपत्ति का होता है, है ना, तो वो उसमें आपको अच्छा लाभ होगा। नौ दस, दसवीं दृष्टि आपके देखिए उच्च दृष्टि हो गया ना, ये आपका टेंथ हाउस पे पड़ रहा है, तो गुरु से रिलेटेड कामों में भी आपको सफलता मिलेगा, टीचिंग लाइन, कंसल्टेंसी लाइन, इन सभी लाइनों में, ठीक है। और खाने पीने के काम में भी आपको अच्छी सफलता मिलेगी। मंगल एक दो तीन चार, मंगल की दृष्टि पड़ रही है धन भाव पे, अच्छा है ये, ठीक है। तो इस प्रकार से आपकी जो हाथ और कुंडली को मिला के ये मैं कुछ रेमेडीज आपको बताऊंगी, तो जो भी प्रॉब्लम है ख़त्म हो जाएंगे। बाकी मैंने तो आपकी रेखाओं का विश्लेषण कर दिया है। इसके बाद कोई लाइन्स, रेखाएं, चिन्ह, सवाल रह गए तो आप मेरे से पूछ सकते हो। नमस्कार।